meen rashi वालों, शनि महाराज आपके जीवन के जिन तीन क्षेत्रों पर सबसे ज़्यादा प्रभाव डाल रहे थे, प्रभाव का मतलब है नकारात्मक प्रभाव, अब आपके जीवन के उन तीन क्षेत्रों से आप टेंशन निकाल करके दूर कर सकते हैं, क्योंकि शनि महाराज की स्थिति अब उन भावों पर नहीं पड़ेगी। और ऐसा किस कारण से होना जा रहा है, बिना समय गंवाए एक भी मिनट का टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधा आपको टॉपिक पर लेकर के चलेंगे। चलिए जानते हैं ऐसा क्यों होने जा रहा है और कैसे आपको उन तीन क्षेत्रों पर लाभ मिलने जा रहा है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है एस्ट्रो शिवम पंडित, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Shri Vidya astro में। अगर आपने चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। मित्रों, होने क्या जा रहा है, ग्यारह फरवरी को शनि महाराज हो जाएंगे अस्त और सोलह मार्च तक शनि महाराज अस्त ही रहेंगे। ये अस्त होना शनि का हमारे लिए इस, इसलिए ज़्यादा अच्छा है क्योंकि जब किसी ग्रह को कोई ग्रह उदय रहता है तो उसकी दृष्टि जिस भी घर में जाती है उस उस घर पे प्रभाव डालती है। परंतु शनि की जो दृष्टि होती है वो हमेशा किसी भी भाव पर जाए उन पर दूषित ही प्रभाव डालती है, यानी कि परेशान ही करती है। ऐसे में अब ग्यारह फरवरी से सोलह मार्च तक जब शनि महाराज अंधे हो जाएंगे, यानी शनि की अस्त अवस्था होगी, तो शनि उन तीन भावों को नहीं देख पाएंगे जिन तीन भावों को शनि महाराज ने आपकी राशि के लिए देख रखा है और उन भावों पर सबसे ज़्यादा प्रभाव वे डाल रहे हैं। तो अभी जानते हैं वे कौन से हैं वे तीन भाव। मित्रों, शनि महाराज आपकी राशि से meen rashi वालों से बारहवें घर में हैं, जिस कारण से आप पर शनि की साढ़े साती का प्रथम चरण प्रारंभ हो चुका है, जो कि लगभग मार्च दो हज़ार पच्चीस तक रहेगा। उसके बाद द्वितीय चरण चलेगा। तो प्रथम चरण के दौरान शनि सबसे पहले आपके धन भाव पर इफेक्ट डाल रहे थे, वाणी भाव पर इफेक्ट डाल रहे थे और कुटुंब भाव पर इफेक्ट डाल रहे थे। अब आप समझ चुके हैं कि जिन लोगों को धन से संबंधित प्रॉब्लम क्रिएट हुई है, घर परिवार में लड़ाई झगड़ा मतभेद उत्पन्न हुआ है, वाणी से बनते बनते काम बिगड़ गए। वाणी को अगर आप संयमित तौर पर या एकदम सोच विचार करके इस्तेमाल करते तो कुछ काम आपके बन जाते, परंतु अचानचक मुंह से जो निकला उसने बनते बनते काम को बिगाड़ दिया, या फिर बिगड़े हुए कामों में उल्टा और ज़्यादा उनको बिगाड़ना, ये इस प्रकार के का प्रभाव हुआ क्योंकि शनि की तीसरी दृष्टि पड़ी थी आपके वाणी भाव पर। फिर शनि ने दूसरे भाव को जिसको पकड़ा वो भाव था आपका छठा भाव। तो शनि महाराज के छठे भाव पर दृष्टि होने से आपके आकस्मिक शत्रु बढ़े, आपकी परेशानियां बढ़ी, पैसा लॉस में चला गया, चीज़ों का नुकसान हो गया। छठे घर से संबंधित रोग, रिपु, ऋण और शत्रु, ये सारी चीज़ें आप अचानक चक जीवन के अंदर आने लगी, उतरने लगी। फिर शनि का जो तीसरा भाव, यानी शनि का मतलब जिस भाव पर शनि ने तीसरे रूप से, क्योंकि शनि की होती हैं तीन दृष्टियां, तो शनि ने फिर देखा अपनी जो उसकी दसवीं दृष्टि थी उससे देखा आपके भाग्य को। और भाग्य जब भी शनि महाराज प्रभावित करते हैं तो व्यक्ति के बनते बनते काम तो बिगड़ते ही हैं। व्यक्ति जिस काम को करता है उस काम में उसको प्रॉफिट प्राप्त नहीं होता। जो सोच करके काम करता है वो सोच से बहुत दूर, वो सोच तो बहुत दूर होती है, उसका वन थर्ड परसेंट भी व्यक्ति को लाभ नहीं मिलता। ऐसा यहाँ देखा जाता है। गलत गलत इन्वेस्टमेंट हो जाते हैं, गलत गलत नुकसान हो जाते हैं, पिता पुत्र के बीच में मतभेद उत्पन्न हो जाता है। प्रॉपर्टी या पैतृक किसी संपत्ति का लाभ होना होता है तो वह लाभ दूर दूर से मिल ही नहीं पाता और किसी और को आपके हक में आई हुई चीज़ जो आपके हक की है वो कोई और छीन कर ले जाता है या फिर वह किसी भी कारण से दूसरे व्यक्ति को मिल जाती है। आपके अधिकार छीन लिए जाते हैं, आपको मिलने वाली योग्यताएं छीन ली जाती हैं, आपकी योग्यता से अर्जित होने वाली चीज़ों को आपसे हटा लिया जाता है। इस प्रकार से अधिकारी वर्ग के लोगों से भी दिक्कतें, प्रॉब्लम्स क्रिएट होनी स्टार्ट हो जाती हैं। शनि के इन तीन भावों पर मुख्य प्रभाव था। अब क्या होगा कि शनि जब इनको दिखना बंद हो जाएगा, और ऐसा होता क्यों है मित्रों, एक विशेष डिग्री होती है, बहुत सिंपल रूप में आप समझ जाइए। एक सूर्य ग्रह है और एक अन्य कोई भी ग्रह है। अगर अन्य कोई भी ग्रह सूर्य से एक निकट दूरी बना लेगा तो कोई भी ग्रह, नौ के नौ मतलब सात ग्रह मेन होते हैं, राहु केतु छाया ग्रह होते हैं, उनका एक विशेष डिग्री होती है कि अगर वे सूर्य से इतनी दूरी पर आ गए ना तो वह ग्रह अस्त हो जाता है। मतलब सूर्य की रश्मियाँ इतनी प्रभाव होती हैं, इतनी तेज पुंज होता है कि उस डिग्री पर आने के बाद में उस ग्रह की जो पावर है वो काम नहीं कर पाती और उस ग्रह को दिखना बंद हो जाता है। और ऐसा ही सूर्य शनि के मध्य होता है, तो सूर्य और शनि के मध्य पंद्रह अंशों का गैप रह जाता है, या पंद्रह डिग्री का गैप रह जाता है, उस अवस्था का बोला जाता है शनि हो चुके हैं कम्बस्ट, शनि हो चुके हैं अंधे। और शनि की अंध अवस्था में ही शनि को दिखना बंद हो जाता है। शनि इन तीन घरों को जिनको मेन देख रहे थे, जिन पर मेन प्रभाव शनि डाल रहे थे, अब शनि को जब यहाँ पर दिखना बंद हो गया तो शनि की जो रश्मियाँ हैं वो वहाँ से हट करके वो जगह जगह शनि और जगह डालने लग जाते हैं, परंतु पूरी तरह से जहाँ शनि पूरा प्रभाव डाल रहे थे वहाँ अपना प्रभाव नहीं डाल पाते हैं। तो अब जानते हैं बृहद रूप से कि शनि का इन तीन भाव पर प्रभाव किन चीज़ों में आपको लाभ प्रदान कर सकता है। तो मित्रों देखिए, सबसे पहले शनि की दृष्टि कहाँ थी? आपके कुटुंब भाव पर, आपके वाणी भाव पर। वाणी भाव पर आने से आपके कुटुंब में अगर मतभेद हुआ है वह ठीक होगा। धन संबंधित चीज़ों में समस्याएं आई थी तो वह समस्याएं आपकी ठीक होगी। इसी के अलावा वाणी दोष जो उत्पन्न हुआ है, वाणी से अभद्रता, अचानक आपने देखा वाणी के अंदर जैसे आप कुछ भी बोल रहे हैं और बोलने से आपके काम बिगड़ रहे हैं, तो वे काम अब सुधरने शुरू हो जाएंगे, वाणी का सही इस्तेमाल होना शुरू हो जाएगा। इसी के अलावा अगर आपको मुख या चेहरे से संबंधित किसी प्रकार की कोई समस्या हुई है या कोई चेहरे पे दाग धब्बा इस दौरान लगा है या मुख में किसी प्रकार का कोई रोग हुआ है तो वह ठीक होगा। अब दूसरा अगर मारक भाव भी कहा जाता है मित्रों, यहाँ पर शनि जब प्रभाव डालता है तो व्यक्ति का मारक भाव एक्टिवेट हो जाता है। मारक भाव जब भी व्यक्ति का एक्टिवेट होता है तो बहुत तगड़े तगड़े नुकसान झेलने पड़ते हैं। तो अगर कोई बहुत बड़े लेवल का आपको नुकसान हुआ है तो वह नुकसान का भरपाई आपको होने के योग इस समय बन रहे हैं। वहीं यही भाव दाहिनी आंख का भी प्रतिनिधित्व करता है। आंखों से होने वाली गलतियां की चीज़ों को आपने गलत तरीके से देखा था, कुछ और समझ कुछ और लिया और कर कुछ और दिया, तो ये चीज़ें जो हैं ये आपकी ठीक होंगी पहले से, इसमें आपको चिंता करने की आवश्यकता है बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं है। ईश्वर में विश्वास कम हो गया था तो ईश्वर में विश्वास पुनः वापसी लौटेगा, क्योंकि विश्वास की यहाँ पर बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। आप खुद में डीमोटिवेट हो गए थे तो मोटिवेशन बढ़ेगा पहले से निश्चित तौर पर, और आपको डीमोटिवेट बिल्कुल भी नहीं होना है, क्योंकि मैं नहीं चाहता मेरा कोई भी व्यूअर डीमोटिवेट हो। आपको समय से पहले की घटना देने का मैं प्रयास करता हूँ, इस चीज़ को आप समझ के चलिए। वहीं आप खान पान से संबंधित चीज़ों का लाभ प्राप्त करेंगे, और अगर अपने मित्र भी आपके शत्रु बन गए, अपनों ने ही धोखा दे दिया, तो उस धोखे की भी रिकवरी होगी, उनका किया हुआ उनके सामने आएगा और आपके साथ में जो नफ़ा नुकसान हुआ है उसकी आपको रिकवरी होने के योग बन जाते हैं। पैतृक धन संपत्ति प्राप्त होने के भी योग बनते हैं। वहीं आपके द्रव्य दान देने से आपने जो जहाँ जिसको सपोर्ट लगाई है, और आपको बिल्कुल भी ये नहीं सोचना है कि आपका उसमें कुछ नुकसान हुआ है। एक रुपए की भी आपकी जो सपोर्ट है किसी को प्राप्त हुई है, अगर वास्तविकता में लगे तो अब वह समय है जब आपको उसका लाभ मिलेगा, यानी कि उस भाग्य से, उसकी दी हुई दुआ से आपका कुछ ना कुछ काम सिद्ध हो सकता है। पारिवारिक सुख, क्योंकि द्वितीय भाव से परिवार का भी स्थिति देखी जाती है, तो परिवार की स्थिति बहुत ज़्यादा बेकार हो गई थी, परिवार की स्थिति पहले से सुधरेगी और विद्या की प्राप्ति होगी। कहीं ना कहीं आपको देखा जा सकता है कि आप किसी विशेष गतिविधि को एनरोल कर सकते हैं, किसी विशेष गतिविधि में जो आप मन से चाहते हैं, ऐसी किसी भी, जैसे किसी की इच्छा होती है कि मुझे अपने शरीर को बनाना है, किसी की इच्छा होती है कि मुझे गाना सीखना है, किसी की इच्छा होती है कि मुझे कोई अमुक काम सीखना है, तो कुछ भी जो आपके मन में जो इच्छा है, जिस काम को आप बहुत समय से छोड़ रहे थे, उस चीज़ में आप अपना कुछ समय व्यतीत कर सकते हैं। धनार्जन के प्रबल योग बन रहे हैं और कहीं ना कहीं धातु का क्रय विक्रय हो सकता है। इस दौरान कुछ चीज़ें खरीदगी, कुछ अपने पास पुरानी बची हुई चीज़ें उनको बेच करके आप मुनाफा कमा लें, यानी पुरानी चीज़ें बेच करके प्रॉफिट के क्रय और विक्रय के योग बन जाते हैं। दूसरी तरफ जो शनि की सातवीं दृष्टि जाती है जो कि आपके छठे घर पर जाती है, तो यहाँ छठे घर पर जाने से आ, आपके जो रोग बढ़े हैं आ, एकदम से पैसे का नुकसान हुआ है और बीमारी में नुकसान हुआ है, रोग है, रिपु है, ऋण है, शत्रु है, यानी कि लोन की टेंशन थी वो और बढ़ गया, लोन उतार नहीं पाए, दूसरी साइड से और लोन ले लिया, तो लोन पे लोन, ब्याज पे ब्याज, तो ये तमाम तरह की जो परेशानियां हैं इसमें कुछ पॉजिटिव आपके साथ में हो सकता है। लोन से संबंधित हालांकि चीज़ें बहुत लंबी चलती हैं, एकदम इनमें हमें रिजल्ट नहीं मिलता, परंतु टेंशनें जो चल रही हैं इनसे संबंधित वो ज़रूर कम हो सकती हैं, क्योंकि यहाँ पर शनि का प्रभाव जो है वो कम हो चुका है। अचानक से कोई चीज़ चोरी हो गई, अचानक से कोई चीज़ नुकसान में चली गई, कोई भी किसी भी प्रकार का नफ़ा नुकसान अथवा कलंक, झूठा आरोप अगर आपके ऊपर लगाया गया है तो आप उसमें सफल और सिद्ध साबित होंगे, उसमें आपकी जरा सी भी कोई दोष नहीं निकलेगा। और अगर किसी भी वाद विवाद में पड़ कर के आपको कैरेक्टर का नुकसान हुआ है, पैसे का नुकसान हुआ है, किसी भी वस्तु का नफ़ा नुकसान हुआ है, किसी मैटर में पढ़ करके, किसी भी वाद विवाद में पढ़ करके, तो उसकी आपको प्राप्ति के योग बन जाते हैं, उसकी रिकवरी के योग बन जाते हैं। अब यहाँ से क्योंकि बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं, व्यक्ति का जो है मूत्र संबंधित विकार, आपको पेशाब से संबंधित किसी प्रकार की समस्या दिक्कत है, प्रोस्टेट से संबंधित कोई <coughs> दिक्कत है, तो उसमें आपको लाभ के योग बन जाते हैं। इसी के अलावा हृदय संबंधित बार बार चोट लगना, बार बार शरीर को नुकसान होना, अग्नि संबंधित उपकरण से जलना अथवा किसी बिजली के झटके से नुकसान हो जाना अथवा एक्सीडेंट हो जाना किसी भी वाहन चलाते हुए, तो तमाम तरह के जो डर और भय, सबसे बड़ी बात है भय, व्यक्ति का डर, वो डर जो है वो अब कम होगा। रिस्क लेना अब आप थोड़ा शुरू करेंगे, रिस्क से जो घबराहट मन में, हालांकि अभी meen rashi वालों की स्टार्टिंग शनि की साढ़े साती है, तो कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट तो आपको नहीं करना चाहिए, परंतु इन्वेस्टमेंट से जो आपको लोन से नुकसान हुआ, जो पैसे को आपने लगाया उससे नुकसान हुआ, उसके कुछ कुछ रिकवरी आपको होने के योग बन जाते हैं। तीसरी तरफ जो शनि की दसवीं दृष्टि आती है आपके भाग्य स्थान पर, तो भाग्य स्थान पर शनि महाराज जब देखते हैं तो व्यक्ति के धर्म कर्म का लाभ उसको मिलने लग जाता है। व्यक्ति पूजा पाठ से, अब आप जो भी पूजा पाठ धर्म कर्म करेंगे, देखिए 11 फरवरी से लेकर 16 मार्च का ये टाइम पीरियड है, नियमित तौर पर मंदिर में जाइए, नियमित तौर पर शनि महाराज के मंदिर में जरूर जाइए शनिवार के दिन, वहाँ पर आप जरूर अपनी पूजा अर्चना आराधना कीजिए, उससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। और शनि की दसवीं दृष्टि भाग्य पर होने से वहाँ पर भाग्य का जो अवरोध आपके पास साथ में हो रहा था, जो कामों में सफलताएं नहीं मिल पा रही थी, कामों की शुरुआत नहीं आप कर पा रहे थे, तो वो एक शुरुआत अब होने लग जाएगी। धीरे धीरे ऐसे योग बन सकते हैं कि आपको आपके पिता की कुछ सपोर्ट मिल जाए, आपको आपके परिजनों की कोई सपोर्ट मिल जाए, या किसी अधिकारी वर्ग के लोग से प्रशंसा मिल जाए, या फिर उसकी कोई सपोर्ट मिल जाए, इस प्रकार का योग बन जाता है। जो लोग लंबी यात्रा, विदेश यात्रा या फिर विदेश में जाके सेटल होना चाहते हैं, उन लोगों के लिए कोई अच्छी सूचना आ सकती है। इसी के अलावा देखा जा सकता है कि आप अपने घर के मंदिर में किसी प्रकार का रेनोवेशन करवा सकते हैं, उसके योगों की संभावना बन जाती है।
अब अष्ट सिद्धि नवनिधि के दाता असवर दीन जानकी माता हनुमान जी महाराज की आराधना करना बहुत आपके लिए शुभ रहेगा। और साथ ही जो भी लोग जप तप तपस्या और पूजा मंत्र जाप में संलग्न रहते हैं उन लोगों के लिए कुछ अच्छा भाग्योदय इस समय हो सकता है। भाग्य के अवरोध हटने वाले हैं तो भाग्य से मिलने वाले लाभ भी तो बढ़ेंगे। आप जिन कामों को करेंगे उनमें लाभ की संभावना ज़्यादा बन जाती है। जिन कामों में इन्वेस्ट करेंगे उन कामों में प्रॉफिट की संभावना बन जाती है। जिन कामों में मेहनत लगाएंगे उस मेहनत के सफल होने के योग ज़्यादा बन जाते हैं। वहीं बड़े लेवल के जो भी काम जो बीच में रुक गए, काम शुरू करा था बहुत सोच कर बहुत आगे लेके जाएंगे, परंतु किसी कारण से बीच में अटक गया तो वह काम दोबारा से पटरी पर आना शुरू हो जाएगा और आप उस काम में आगे चल करके संलग्न हो जाओगे, ऐसा मुझको प्रतीत हो रहा है, दिखाई दे रहा है। जो भी लोग उच्च शिक्षा को प्राप्त करना चाहते थे उनकी शिक्षा में बाधा आ रही थी, उच्च शिक्षा की प्राप्ति होगी। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किसी चीज़ को ले जाना, कोई चीज़ छोटी स्तर पर शुरू हुई है और छोटे स्तर पर ही इनकम जनरेट हो रही है, वह बड़े लेवल तक जब नहीं जाएगी तो उसकी इनकम भी बड़े लेवल तक नहीं पहुंच पाएगी, तो वह भी उसके भी योग बन रहे हैं। और इसी के अलावा देखा जा सकता है कि मान सम्मान यश और कीर्ति वैभव आपका फैल सकता है। ऐसे में आपको कुछ रिश्तेदारों से, कुछ मुख्य रिश्तेदारों से आपके जैसे साला साली ननंद भाभी, कुछ ऐसे रिश्तेदार हैं जिनसे बचने की आपको आवश्यकता पड़ सकती है, अन्यथा आपका समय बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। तो आप खूब तरक्की करो, खूब आपको यश कीर्ति और धन लाभ की प्राप्ति हो, हम तो केवल ऐसा चाहते हैं meen rashi वालों। और एक शुभ सूचना आप सबको देना चाहता हूँ, हफ्ते के अंदर एक दिन हम ऐसा रखने वाले हैं जिस दिन लाइव आएंगे, लाइव क्वेश्चन आंसर होगा, प्रश्न आपके होंगे, हम जवाब देने का प्रयास करेंगे ज्योतिष के माध्यम से, जन्म पत्रिका के माध्यम से। तो मैं आप सभी को इन्वाइट कर रहा हूँ सैटरडे या संडे दोनों दिन में से शाम के समय लगभग सात आठ के नौ बजे के करीबन आपको नोटिफिकेशन प्राप्त होगा हमारे यूट्यूब चैनल पर ही। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें और अपनी जो भी गतिविधि हो, जो आपकी प्रतिक्रिया आप जरूर दिया करें। और आपको एक टास्क देना चाहता हूँ, आपको क्या लगता है शनि की अस्त अवस्था में आपको लाभ होने की संभावना है? और मैं तीन क्वेश्चन आप करूँगा, क्या आप जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, क्या आपको नौकरी से संबंधित परेशानी चल रही है, क्या आपको स्वास्थ्य संबंधित परेशानी चल रही है, या फिर आपका इस समय धन खर्च ज़्यादा हो रहा है? तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और जो हम फलादेश बता रहे हैं उसका हमें इंटरेक्शन पता लगता है कि हाँ वास्तविकता में घटनाएं घट रही हैं अथवा नहीं। तो मित्रों आशा करता हूँ बताई गई जानकारी संतुष्ट होंगे। वीडियो पसंद आई हो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार हो सब्सक्राइब कर दें। ओम श्री विद्याय नमः।